हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं प्रोसेसर के ऊपर। कल हमने बात की थी कि कंपोनेंट्स ऑफ कैबिनेट पर देखा था, एसएमपीएस क्या होता है, हार्ड डिस्क क्या होता है, मदरबोर्ड पे क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं। आज हम डिटेल से पढ़ेंगे एक एक कंपोनेंट्स के बारे में और शुरुआत करते हैं प्रोसेसर से। जो सबसे मेन पार्ट है सिस्टम का वो है प्रोसेसर। प्रोसेसर आपके सारे अर्थमेटिकल लॉजिकल ऑपरेशंस करता है। मदरबोर्ड पर मैंने आपको दिखाया भी था, जो आपको मदरबोर्ड, मैंने कहा था मदरबोर्ड क्या है, सबको सेंट्रलाइज कनेक्टिविटी देता है, तो प्रोसेसर भी कनेक्ट होता है मदरबोर्ड से। और ये है आपका सीपीयू सॉकेट, जिसको आप सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट कहते हैं, MICROPROCESSOR कहते हैं या ब्रेन ऑफ कंप्यूटर कहते हैं। This is your microprocessor connectivity, right. तो ये, अ, मदरबोर्ड के ऊपर आपने देखा, ये आपका MICROPROCESSOR है, ठीक है। MICROPROCESSOR कई सारे आए हुए हैं, पिन वाले, पिनलेस, सबके बारे में डिटेल से बात करेंगे, ठीक है। अभी हम देखते हैं कि ये फंक्शन कैसे करता है MICROPROCESSOR, ठीक है। तो इसका एक ब्लॉक डायग्राम उठाते हैं। ब्लॉक डायग्राम के ऊपर पहले भी मैंने बात की थी आपसे कि अगर इनपुट, अ, डिवाइस निकाल दें, आउटपुट डिवाइस निकाल दें, तो बीच में जो भी बच रहा है आपका प्रोसेस यूनिट, उसमें जो सबसे मेन पार्ट है वो आपका MICROPROCESSOR ही है। MICROPROCESSOR का पार्ट है A L U, arithmetical logical unit. जितने भी अर्थमेटिकल कैलकुलेशन और लॉजिकल कंपैरिजन्स हो रहे हैं वो सारा का सारा MICROPROCESSOR है। जितने प्रोसेसेस कंप्यूटर के अंदर हो रहे हैं उन सबको कंट्रोल कर रहा है control unit, that is also part of microprocessor. और उसके अंदर कुछ रजिस्टर्स एरे हैं, यानी उनके स्टैक्स बने हुए हैं उसको, इसके प्रोसेसेस को हैंडल करने के लिए, वो भी MICROPROCESSOR का पार्ट है। Memory unit is out of this microprocessor. MICROPROCESSOR से बाहर मेमोरी यूनिट है जो आपका स्टोरेज डिवाइस होता है। इसको और थोड़ा क्लियर रूप में आपको दिखाती हूँ, ठीक है। इसको और थोड़ा क्लियर अगर हम करें तो हम इस तरह से एक ब्लॉक डायग्राम MICROPROCESSOR का ले सकते हैं। मैंने आपको यहाँ पे दिखाया हुआ है कि क्लॉक सिग्नल से कनेक्टेड है हमारा प्रोसेसर, क्योंकि वो सिंक्रोनाइज कर रहा है। रैम और रोम कनेक्टेड हैं हमारे। यहाँ पे data bus, control bus, address bus लिखा हुआ है। आपको याद है मैंने माइक्रो कल मदरबोर्ड पे बात की थी कि जो पीछे चैनल्स बने हुए हैं कनेक्टिविटी के लिए, these are the buses जो आपको कनेक्ट कराते हैं। अभी मैं बस के बारे में भी आपको बताऊंगी कि तीन तरह के बस होते हैं, इनके बारे में, ठीक है। तो ये सारे आपको सीपीयू से कनेक्ट कर रहे हैं। रैम आपका सीपीयू से कनेक्ट है बसेस के थ्रू, रोम कनेक्टेड है, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस कनेक्टेड हैं, ठीक है। तो ये सारे आपके MICROPROCESSOR से कनेक्टेड हैं, सारे प्रोसेसेस कंप्लीट हमारे MICROPROCESSOR के अंदर हो रहे हैं, ठीक है। तो जो मेन पार्ट है, this is the block diagram of your motherboard, sorry, MICROPROCESSOR, ठीक है, जो आपके मदरबोर्ड के ऊपर कनेक्टिविटी देता है, वो इस तरह से पूरा काम करता है। ये ब्लॉक डायग्राम है आपके MICROPROCESSOR का।
अब मैं यहाँ पर दिखाती हूँ कि प्रोसेसर है क्या। मैंने आपसे कह दिया all the processes happen in a microprocessor, ठीक है। तो MICROPROCESSOR के अंदर सारे प्रोसेसेस कंप्लीट हो रहे हैं, अर्थमेटिकल लॉजिकल यूनिट्स भी ये इसी का पार्ट है, कंट्रोल यूनिट भी इसी का पार्ट है। यानी जो आपके आपने इनपुट दिया है वो इनपुट आपका MICROPROCESSOR में जा रहा है, उसके अर्थमेटिकल और लॉजिकल कंपैरिजन्स हो रहे हैं, उसमें जो पूरा कंट्रोल हो रहा है, उसका जो आउटपुट आ रहा है वो सिर्फ आपको दिखाया जा रहा है। इनपुट आउटपुट बाहर कर दीजिए और मेमोरी स्टोरेज अलग कर दीजिए, तो जितना भी पार्ट आपका परफॉर्म हो रहा है वो सारा का सारा आपका क्या है, प्रोसेसर का पार्ट है, ठीक है। अगर यहाँ पर देखिए इसी को, अ, दूसरी तरह से दिखाया गया, arithmetical logical unit, control unit और memory unit, RAM, ROM, cache memory, storage, input output और सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। ये पूरा जो ऊपर वाला पार्ट तीनों दिख रहा है ना, all these are the MICROPROCESSOR। इसके बाद अलावा मेमोरी यूनिट है, ठीक है। कैशे मेमोरी में, अ, थोड़ा सा आपको, अ, डाउट हो सकता है। अगर हम कैशे मेमोरी की बात करें तो कैशे मेमोरी के तीन पार्ट है, L one cache, L two cache और L three cache. L three cache external होता है, L one L two cache is within a MICROPROCESSOR। हम कैशे मेमोरी के बारे में, इसके फीचर्स के बारे में बात करेंगे आगे। आज हम पहले बात करते हैं बसेस के बारे में, जो अभी हमारे पास आया था। बस क्या है, चैनल्स है। मैंने आपको बताया था मदरबोर्ड के पीछे जो चैनल्स बने हुए हैं, डिफरेंट कंपोनेंट्स तक डेटा सेंड हो रहा है, कंट्रोल सेंड हो रहा है, these are through the buses. तो bus are high speed internal connection buses are use to send control signals और data in between processors and other components. यानी प्रोसेसर और कंपोनेंट्स के बीच में जो कम्युनिकेशन पॉसिबल हो पा रहा है वो बसेस के थ्रू हो पा रहा है। देखा जाए तो बस के टाइप अगर आपसे कहिए तो एक एड्रेस बस है, ये यूनिडायरेक्शनल होता है, यानी आपके, अ, आपने जब इनपुट किया, आपने कहा ओपन फाइल, तो यहाँ से मैं एड्रेस ले जाके इसको दे दिया, आपने सेव किया तो यहाँ से ले जाके वहाँ दे दिया, सिर्फ एक तरफ चलता है, वन वे ट्रैफिक, ठीक है। So it is a unidirectional. Address bus की अगर हम बात करें तो ये यूनिडायरेक्शनल होता है, ये कैरी करता है memory addresses from the processor to other components, ठीक है। ये एड्रेस ले जाता है आपके प्रोसेसर से अदर कंपोनेंट्स तक, like primary storage, input output devices, all of this. Second one is data bus, ये बाई डायरेक्शनल होता है। डेटा बस आपको, अ, सेव करने के लिए ले के भी जाना होता है और वहाँ से लोड कर रहे होते हैं तो भी होता है, यानी ये बाई डायरेक्शनल काम करता है। तो carry data between processor to other components and other components to out input output devices, सारे बाई डायरेक्शनल काम करता है, ठीक है। थर्ड है control bus. Control bus carries signals from processor to other components. The control bus also carries the क्लॉक पल्सेस और you can say the clock signals, ठीक है। कंट्रोल बस भी आपका जो है यूनिडायरेक्शनल है। क्यों? क्योंकि ये कंट्रोल ले जा रहा है कि अब कौन फंक्शन करेगा, उसका कंट्रोल उसके पास दे रहा है कि हाँ अब आपका नंबर है, अब आपको फंक्शन करना है। तो ये आपके बसेज हैं, ठीक है। जो चैनल्स आपको मदरबोर्ड के पीछे आपको दिख रहे थे, कल हम बार बार बात कर रहे थे चैनल्स की, दो कंपोनेंट्स के बीच में डेटा कैरी हो रहा है, एड्रेस कैरीज हो रहे हैं, ठीक है, कंट्रोल कैरीज हो रहा है, these are through the buses. अब हम बात करते हैं MICROPROCESSOR के फीचर्स के बारे में। मैंने आपको बता दिया कि सारे जो MICROPROCESSORS हैं वो आपके सारे अरिथमेटिकल लॉजिकल कंपैरिजन्स करता है, कंट्रोल फॉलो करता है, वो सारे MICROPROCESSOR का पार्ट है। MICROPROCESSOR की जनरेशन देखें, पहले के कंप्यूटर्स जो काम करते थे वो धीरे-धीरे इम्प्रूव करता गया, स्पीड इतनी बढ़ती गई, इसके कई सारे नए-नए फीचर्स आए हैं। जैसे अब आपकी इंटेल सीरीज़ चल रही है I three, I five, I seven, कौन-कौन सी सीरीज़ इसमें कौन-कौन से फीचर्स ऐड हुए हैं या MICROPROCESSORS के क्या ऐसे फीचर हैं जो इम्प्रूव हो रहे हैं जिससे उनकी स्पीड बढ़ रही है, फंक्शनैलिटी बढ़ रही है। इसके बारे में देखें तो कोर टेक्नोलॉजी है, एच टी टेक्नोलॉजी है, कैशे टेक्नोलॉजी है, टर्बो बूस्ट है, ये सारे फीचर्स हैं जो MICROPROCESSOR में डाले गए हैं। कैशे मेमोरी धीरे-धीरे बढ़ती जा रही है, कोर टेक्नोलॉजी क्या होती है, एच टी टेक्नोलॉजी क्या होती है, इन सब के बारे में हम कल बात करेंगे। आज हमारे मैंने आपको MICROPROCESSOR की स्टार्टिंग दी है। MICROPROCESSOR हम डिटेल में पूरे एक एक चीज़ ध्यान से देखेंगे क्योंकि हमारा सबसे मेन पार्ट जो है MICROPROCESSOR है। इसके अलग-अलग सॉकेट्स आए हैं, पहले पिन वाले MICROPROCESSORS आए थे, फिर पिनलेस आए हैं MICROPROCESSOR। तो आ, हम आ, कितने तरह के MICROPROCESSORS आए हैं उनकी बात करें। MICROPROCESSORS की कंपनीज़ की हम बात कर रहे हैं, जैसे इंटेल की कंपनी है, MICROPROCESSOR बनाती कौन-कौन कंपनी है, इंटेल बनाती है, एएमडी बनाती है, ठीक है। तो हम इन सब के बारे में बात करेंगे और भी आगे।